सब्जियों के साथ साथ फलों का सेवन भी संतुलित आहार का हिस्सा होता है। फलों की बात करें तो पपीता भी दोस्तों गुणकारी फलों में से एक है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि सिर्फ पपीता ही नहीं बल्कि पपीते के पत्ते भी औषधीय गुणों से भरपूर होते हैं। तो दोस्तों Knowledge Sathi की इस वीडियो में हम आपको पपीते के पत्ते के जूस के बारे में प्रमाण के साथ जानकारी देने का प्रयास करेंगे। इतना ही नहीं, सेहतमंद रहने के लिए आप किस तरह से पपीते के पत्तों का रस बनाकर उपयोग कर सकते हैं, यह भी आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। तो ऐसे में दोस्तों अगर आप भी जानना चाहते हैं कि किस तरह से पपीते के पत्ते आपके शरीर की कई बीमारियों को दूर कर सकते हैं, तो बने रहें हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल Knowledge Sathi पर। तो दोस्तों सबसे पहले हम वीडियो में बात करते हैं कि papite ke patte ke fayde क्या होते हैं। पपीता तो आप सभी ने खा ही रखा है, आइए आज इसके पत्तों के बारे में भी जानते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला जो इसका फ़ायदा होता है वो होता है डेंगू बुखार में। तो दोस्तों डेंगू के प्रकोप से लगभग हर कोई परेशान होता ही है। डेंगू वायरस के कारण दोस्तों अक्सर लोगों को बुखार हो जाता है। ये बुखार हर साल देश भर में कई लोगों का जीवन भी छीन लेता है। इस जानलेवा वायरस की वजह से दोस्तों तेज बुखार, दाने, तेज सिर दर्द, जोड़ों और मांसपेशियों में दर्द, कपकपी लगना, आंख में दर्द होने जैसी समस्याएं देखने को मिलती हैं। डेंगू वायरस दोस्तों आखिर में शरीर में प्लेटलेट को इतना कम कर देता है कि लोगों की मृत्यु हो जाती है। ऐसे में अगर आप पपीते के पत्ते का 25 एम एल रस दिन में दो बार लेते हैं तो इससे आपके प्लेटलेट काउंट बढ़ने में मदद मिलती है और दोस्तों जो संक्रमण की गंभीरता होती है वो भी कम हो जाती है। दरअसल दोस्तों पपीते के पत्ते के अर्क में आवश्यक बायोएक्टिव यौगिक होते हैं जैसे कि पैपेन, काइमोपोपिन और कैरिकेन, जो कि दोस्तों डेंगू बुखार के प्रभाव को कम करने में मददगार साबित होते हैं। ऐसे में दोस्तों अगर प्लेटलेट काउंट कम हो रहा हो तो आप पपीते के पत्तों का प्रयोग करके ज़रूर देखें। इसके अलावा दोस्तों जो इसका दूसरा लाभ होता है वो होता है एंटी मलेरिया में। दोस्तों पपीते के सेवन मलेरिया के लिए भी बहुत अच्छा माना जाता है। पपीते के पत्ते, फल, बीज और जड़ में दोस्तों एंटी मलेरिया के गुण होते हैं, खासकर पपीते के पत्ते में। दोस्तों ये जो गुण होता है ये खून में मौजूद पैरासाइट को ख़त्म करने का काम करता है, जिसके चलते मलेरिया की रोकथाम में आपको मदद मिलती है। इसके अलावा पपीते के पत्ते का रस रोजाना दोस्तों सेवन कर सकते हैं। ये पाचन क्रिया और गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल डिसऑर्डर की दोस्तों जो परेशानी है उसको भी ठीक करने का काम करता है। इसके अलावा दोस्तों खाना पचने में जो भी परेशानियां आ रही हों अलग-अलग माइक्रो ऑर्गेनिज्म के चलते, तो दोस्तों उसको ये दूर करने का काम करता है, जिससे कि आपका डाइजेशन अच्छा रहे। इसके अलावा जो भी गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल डिसऑर्डर हैं जैसे कि इरिटेबल बाउल सिंड्रोम, तो दोस्तों उसमें भी आपको मदद मिलती है। इसके अलावा अल्कोहल की वजह से दोस्तों जो गैस की समस्याएं होती हैं या गैस्ट्रिक अल्सर हो जाता है तो उसको भी ठीक करने में दोस्तों पपीते के पत्ते का रस का दोस्तों प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों इन सभी परेशानियों से दूर करने के लिए और छुटकारा पाने के लिए आप इसके रस का प्रयोग कर सकते हैं।
लीवर से जुड़ी दोस्तों परेशानियों में भी इसका प्रयोग किया जाता है। दोस्तों लीवर की बीमारियां कई बार हाई कोलेस्ट्रॉल के चलते भी होती हैं। इस समस्या को दोस्तों पपीते के पत्ते के रस के सेवन से कम कर सकते हैं। पपीते के पत्ते का जूस दोस्तों कोलेस्ट्रॉल के लेवल को कम करके आपके खून को साफ करता है और आपके लीवर संबंधी परेशानियां जैसे कि पीलिया, सिरोसिस आदि से बचाए रखने में आपकी मदद करता है। इसके साथ साथ आपको दोस्तों जीवन शैली और खान पान में कुछ बदलाव भी करना होगा। लेकिन दोस्तों अगर आपको पीलिया जैसी समस्या है या सिरोसिस है, लीवर से जुड़ी समस्याएं हैं तो दोस्तों एक बार आप पपीते के पत्ते के रस का प्रयोग ज़रूर करें। ये रस दोस्तों आपकी इम्यूनिटी बढ़ाने का काम भी करता है। पपीते के पत्ते का जूस दोस्तों आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाकर आपको कई बीमारियों से बचाने का काम करता है, क्योंकि दोस्तों इसमें इम्यूनोमॉड्यूलेटरी गुण होते हैं जिसकी मदद से आपका इम्यून सिस्टम मजबूत होता है और दोस्तों कई बीमारियों से आप बचे रहते हैं। दोस्तों ये भी सामने आया है कि पपीते के पत्ते में एंटी कैंसर गुण होते हैं। इसमें मौजूद दोस्तों इम्यूनोमॉड्यूलेटरी प्रभाव के चलते दोस्तों ये कैंसर जैसी घातक बीमारी से भी लड़ने में मदद करता है। इम्यूनोमॉड्यूलेटरी प्रभाव शरीर में बढ़ रहे कैंसर सेल्स या फिर ट्यूमर की कोशिकाओं को कोशिकाओं को बढ़ने से भी रोकता है। साथ ही दोस्तों इसमें एंटी कैंसर गुण भी होते हैं जो कैंसर के जोखिम को कम करने में मददगार साबित होते हैं। साथ ही साथ में दोस्तों कुछ और लाभ की बात करें तो त्वचा के लिए और बालों के लिए भी दोस्तों इसका प्रयोग बहुत ज़्यादा किया जाता है। त्वचा की दोस्तों अगर हम बात करें तो इसमें विटामिन सी और ई जो है दोस्तों वो पाया जाता है, जो कि आपकी त्वचा को सूर्य की दोस्तों जो किरणें हैं उससे बचाने का काम करता है। साथ ही साथ में जो झुर्रियाँ दोस्तों स्किन पर पड़ गई हैं उसको भी ये दूर करता है। विटामिन सी दोस्तों आपके कोलेजन यानी कि स्किन के लिए जो ज़रूरी प्रोटीन होता है उसे बनाने में मदद करता है और त्वचा में आपके कसावट लाने का काम करता है। वहीं बात करें दोस्तों अगर हम बालों की, तो बालों के लिए भी दोस्तों धोने के लिए आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको कुछ पत्तों को पानी में लेकर उबाल लेना है और ठंडा होने तक रख देना है। इसके बाद दोस्तों आप इस पानी को आप अपने बालों को साफ करने के लिए प्रयोग में ला सकते हैं। माना जाता है कि दोस्तों इससे आपके बाल अच्छी तरह साफ हो जाते हैं, बालों में जमी गंदगी दूर हो जाती है और बाल आपके स्वस्थ रहते हैं। आप चाहें तो दोस्तों पत्तों का लेप बनाकर भी आप हेयर मास्क के तौर पर प्रयोग कर सकते हैं। आइए अब जानते हैं दोस्तों कि आपको इसका यूज़ कैसे करना है। दोस्तों पपीते के पत्ते का जूस का उपयोग एक ही है कि दोस्तों आप इसे बनाकर सीधे पी लें, लेकिन ये स्वाद में इतना कड़वा होता है कि काफ़ी देर तक आपके मुंह का स्वाद बिगड़ सकता है। इसलिए दोस्तों आप इसको कुछ अलग या दूसरे तरह से भी बना सकते हैं, जैसे कि पपीते के पत्ते का रस बनाते समय आप इसमें कुछ मीठे फल मिला सकते हैं। कड़वाहट को कम करने के लिए आप चाहें तो इसमें थोड़ी मिश्री मिला सकते हैं, या फिर दोस्तों आप कुछ नेचुरल स्वीटनर जैसे कि शुगर या फिर दोस्तों अन्य जो भी शुगर होते हैं जो नेचुरल होते हैं उन्हें मिला सकते हैं। लेकिन बेस्ट रिजल्ट के लिए दोस्तों अच्छा यही है कि आप बिना कुछ इसमें मिलाए इसका प्रयोग करें। दोस्तों बात करें इसके कुछ नुकसान की तो दोस्तों पपीते के पत्ते का कोई भी नुकसान नहीं होता है, लेकिन अगर हम महिलाओं के दोस्तों पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो वो महिलाएं जो गर्भवती हैं या जो प्रेग्नेंट हैं दोस्तों, उन्हें इसका प्रयोग नहीं करना चाहिए। इसके अलावा कुछ लोगों को दोस्तों इससे एलर्जी भी हो सकती है, तो बहुत ज़्यादा मात्रा में इसका प्रयोग करने से बचें। ज़्यादा से ज़्यादा आप दोस्तों एक दिन में एक कप जूस का ही प्रयोग करें, उससे ज़्यादा जूस आप ना लें, क्योंकि उसके चलते दोस्तों फिर आपके शरीर में कुछ एलर्जी आपको देखने को मिल सकती है। तो इस तरह की दोस्तों बातों का आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा अगर आप पहले से कोई ट्रीटमेंट ले रहे हैं लंबे समय से, या एक सीरियस दोस्तों आप ट्रीटमेंट ले रहे हैं किसी बीमारी के लिए, तो आपको पहले डॉक्टर से डिस्कस करना चाहिए, उसके बाद ही दोस्तों आपको इन प्रयोगों को अपनाना चाहिए। तो दोस्तों आशा करते हैं कि आपको आज का हमारा ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो दोस्तों पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है then do subscribe to the channel, और जुड़ें दोस्तों हमारे चैनल Knowledge Sathi के साथ ऐसे ही और भी वीडियोस को देखने के लिए। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।